हेलो दोस्तों, मैं हूं राहुल और आज हम बात करेंगे paralysis के बारे में, जिसको हम लोग लकवा मार देना बोलते हैं। paralysis का मतलब ये होता है कि जब हमारा बॉडी का पार्ट मूव ना कर पाए या पूरा बॉडी ही काम ना करे, सूनापन हो जाए, उसी को paralysis बोलते हैं। ये टेम्पोररी भी होता है और कभी कभी परमानेंट भी होता है। types of Paralysis में monoplegia, hemiplegia, paraplegia, quadriplegia. Quadriplegia को ही टेट्राप्लेजिया बोलते हैं। हेमीप्लेजिया में क्या होता है, paralysis affect one side of the body, एक ही साइड के हाथ और पैर में लकवा मारना। मोनोप्लेजिया में you can't move one limb. Monoplegia में paralysis अफेक्ट करता है एक ही लिम्ब को, चाहे वो हाथ हो या पैर हो। paraplegia में paralysis affect both legs and sometime the torso. Photo में भी आप देख सकते हैं paraplegia में दोनों लेग को अफेक्ट करता है paralysis. क्वाड्रिप्लेजिया और tetraplegia, paralysis involves all limbs. Quadriplegia में paralysis अफेक्ट करता है पूरे लिम्ब में, गर्दन से लेकर नीचे पाँव तक कोई मूवमेंट नहीं होता है। बहुत सारे रिस्क फैक्टर होते हैं paralysis कॉज करने के लिए, जिसमें बहुत ज़्यादा कॉमन होता है उसी के बारे में हम लोग बात करेंगे। एक नंबर में स्ट्रोक। स्ट्रोक में हेमोरेजिक होता है और इस्केमिक होता है। हेमोरेजिक स्ट्रोक दिमाग का नस फूटने से होता है। इस्केमिक स्ट्रोक दिमाग का नस सूखने से होता है, उस एरिया में ब्लड सप्लाई ना होने से इस्केमिया हो जाता है। और स्ट्रोक उसी आदमी को होता है जिसका हाई ब्लड प्रेशर हो, डायबिटीज हो, जो स्मोकिंग करता हो। दो नंबर में spinal cord injury. Spinal cord injury accident के कारण या गिरने से या स्पोर्ट्स इंजरी के कारण होता है। स्पाइनल कॉर्ड इंजरी के कारण paralysis होता है। और स्पाइनल कॉर्ड इंजरी में खास करके क्वाड्रिप्लेजिया टाइप का paralysis होता है। तीन नंबर में न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स, जैसे कि multiple sclerosis, amyotrophic lateral sclerosis, brain tumour, Guillain Barre syndrome, ये सब बीमारी के कारण भी paralysis होता है। चार नंबर में trauma, severe injury to the head and neck और स्पाइन। बहुत सीवियरली इंजरी अगर हेड पे, नेक पे और स्पाइन पे होता है तो इसमें paralysis होता है। पाँच नंबर में इन्फेक्शंस, जैसे कि पोलियो और ट्रांसवर्स माइलाइटिस, एक्यूट फ्लैसिड माइलाइटिस, इस सारे इन्फेक्शन के कारण paralysis होता है। छः नंबर में जेनेटिक फैक्टर्स। सात नंबर में age. Older individual are generally more susceptible to condition like strokes. अगर आप ज़्यादा उम्रदार है तो आपको ज़्यादा चांसेस है स्ट्रोक होने का, और स्ट्रोक हुआ तो paralysis होने का चांसेस ज़्यादा हो गया। और सारे डिजीज़ भी हैं जैसे कि cerebral palsy, Lyme disease, spina bifida, spinal tumour, neurofibromatosis, ये सब डिजीज़ के कारण भी paralysis होता है। अब बात करेंगे paralysis का सिम्टम्स के बारे में। मोनोप्लेजिया, क्वाड्रिप्लेजिया या हेमीप्लेजिया, चाहे जिस टाइप का paralysis हो उसमें बहुत सारे कॉमन सिम्टम्स है। जैसे कि एक नंबर में loss of muscle function,
Inability to move specific body parts, जिस एरिया में paralysis हुआ रहता है उसको मूव नहीं कर पाते हैं। दो नंबर में नमनेस और टिंगलिंग, इसमें क्या होता है सेंसेशन लॉस हो जाता है अफेक्टेड एरिया में। तीन नंबर में मसल वीकनेस, जिस जिस एरिया में paralysis हुआ रहता है उस एरिया का मसल एकदम वीक हो जाता है, जिससे हम लोग उसको चला नहीं पाते हैं, एकदम सूनापन हो जाता है। चार नंबर कंप्लीट और पार्शियल लॉस ऑफ सेंसेशन।
एकदम पूरा या कुछ भागों में सेंसेशन लॉस हो जाता है, जिसके कारण टच और पेन को हम फील नहीं कर पाते हैं। पाँच नंबर में डिफिकल्टी स्पीकिंग और सैलोइंग। पैरालिसिस के कारण हम लोग बोल नहीं पाते हैं या कुछ खाना नील नहीं पाते हैं। इसका कारण यही है कि जो फेशियल और थ्रोट मसल होता है वो एकदम कमज़ोर हो जाता है, वीक हो जाता है, जिसके कारण ये पॉसिबल नहीं हो पाता है। छः नंबर में चेंजेज इन रिफ्लेक्सेस। बहुत सारे रिफ्लेक्सेस देखते हैं, जैसे कि प्लांटर रिफ्लेक्सेस किसी में म्यूट हो जाता है, एब्सेंट होता है, और किसी में रिफ्लेक्स कम हो जाता है। सात नंबर में लॉस ऑफ बॉवेल और ब्लैडर कंट्रोल। इसके लिए ये डिपेंड करता है कि किस रीजन में अफेक्ट किया है। पैरालिसिस के कारण ब्लैडर और बॉल पे कंट्रोल ना होने से आदमी कभी भी पेशाब कर देता है या स्टूल पास हो जाता है, ये दोनों पे कंट्रोल नहीं रहता है, ऐसे भी होता है। तो ये सारे साइन और सिम्टम्स हैं।